कई समय से चल रहा इंतिजार अब खत्म होने जा रहा है अयोध्या में श्री राम मंदिर का भव्य निर्मान के बाद अब प्राण प्रतिष्टा का इंतिजार है भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बनकर तैयार हो रहा है पहले चरण का काम पूरा होने के बाद राम लला उनके भव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्टा की तैयारया चल रही है इस प्रम में राम मंदिर के गर्भ ग्रह में राम लला का भव्य सिंगासन बनकर तैयार हो गया है इसी सिंगासन पर प्रभु राम लला विराजमान होंगे श्राम जन्भूमिर तिर्थ शेत्र ट्रस्ट के ओर से भव्य राममंदर की तस्वीरे जारी की गई है 22 जन्वरी को अयोध्या में नव निर्मित राममंदर में रामलला की प्राण प्रतिश्टा के लिए 84 सेकंड का अति स्विश्म मूरत होगा जिसमें रामलला की प्राण प्रतिष्टा की जाएगी राम मंदिर तिर्थ शेत्र ट्रस्ट ने राम लिला की प्राण प्रतिष्टा के लिए देश भर के विद्वानों और चोटी के जोतिशा चार्य से प्राण प्रतिष्टा के समय को नरधारित करने के लिए कहा था इसमें से काशी के जोति मिनिट आठ सेकंड से बारा बजकर 30 मिनिट 32 सेकंड तक होगा उतरप्रदेश के अयुद्या में प्रभू रामलला के उनके नव निर्मित भव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्टा की तैयारिया जोरों पर है तीन फेज में मंदर का निर्मान कारे दिसंबर 2020 तक पूरा कराया जाएगा इससे पहले प्रतम चरण के मंदर निर्मान का पूरा होने के बाद 22 जनegen tones Mira को प्रभू रामलला को उनके भव्य मंदर के गर्व ग्रह में विराजमान कर दिया जाएगा इसके लिए तैयारिया को पूरा कराया जा रहा है मंदर नर्मान कारे करा रही श्री राम जन्म भूमिर तिर्त शेत्र ट्रस्ट वाइस जन्वरी से पहले सभी व्यवस्ता को दुरुस्त करने की योजना पर काम कर रहा है मंदिर के गर्ब ग्रह में रामलला के लिए एक भव्य सिंगासन बनाया गया है वही मंदिर के अंदर की दिवारों पर कलाकरतियों को गड़ने का काम भी जारी है रामलला का सिंगासन तीन फिट उचा और आठ फिट लंबा बनाया गया है राम मंदिर के भूतल में लगे खंबो पर भगवान शंकर की मूर्तिया उकेरी गई है जिनकी तस्वीरे बेहद मनमुहक है मंदिर के हर कोने को आकडशक नकाशिदार पत्थरों से तैयार किया गया है राम मंदिर के भीतर से आई नकाशी की इन तस्वीरों ने लोगों को भाव विहोर कर दिया है मंदिर की प्राण प्रतिष्टा से पहले शिखर पर पांच मंदबों का नर्मान किया गया है वहीं प्राण प्रतिष्टा के लिए होने वाले अनुष्ठान को लेकर दो मंडब का निर्मान किया गया है श्री राम जन्ब भूमी शेत्र ट्रस्ट ने भव्य मंदिर की अनुखी तस्वीर जारी की है अयोध्या राम मंदिर के गर्ब ग्रह का निर्मान चल रहा है इस बीच राम लला के सिंगासन को लेकर कई बाते सामने आई है प्रभू राम लला संग मर्मर और सोने की प्लेट लगे सिंगासन पर विराजमान होंगे श्री राम जन्ब भूमी तिर्थ शेत्र ट्रस्ट के एक सदस्य ने बताया कि ये सिंगासन राजस्थान के कारीगरों ने बनाया है, ये सिंगासन 25 दिसंबर तक अयोध्या पहुँच जाएगा, इस सिंगासन को लेकर लोगों में सुक्ता बढ़ गई है, वही मंदिर उद्गाटन से पहले अयोध्या को लेकर लुग देने की योजना पर भी काम तेज हो गया है, वही पर अयोध्या को प्रान प्रतिष्टा से पूर्व सौगात मिल रही है, यहां 30 दिसंबर को प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी रोडशो करेंगे, रोडशो के दौरे में उत्तर प्रदेश की मुख्य मंत्री योगी आधित्यनाद भी शामिल होंगे